घमंडी पेड़। एक जंगल में एक बरगद और एक आम का पेड़ था और उस आम के पेड़ पर बहुत सारे रसीले आम लगे हुए थे। उस पेड़ के नीचे लोग आकर विश्राम करते थे। विश्राम करने के साथ साथ उसके मीठे फलों का भी आनंद लेते थे और बरगद के पेड़ के ओर कोई भी देखता भी नहीं था। धीरे धीरे उस आम के पेड़ को अपने ऊपर बड़ा घमंड होने लगा और वो घमंड रूप में ही बरगद के पेड़ से बोला,
अरे बरगद भाई, तुम्हें तो कोई देखता भी नहीं है और मुझे देखो, प्रत्येक व्यक्ति मुझे और मेरे स्वादिष्ट फलों को ही पसंद करता है और तुम्हें तो कोई पूछता भी नहीं है।
फिर बरगद का पेड़ बोला,
अरे आम भाई, इतना घमंड करना अच्छा नहीं है। प्रत्येक वस्तु का अपना अपना एक विशेष महत्व और उपयोग होता है।
इसके अगले ही दिन कुछ बच्चे उस घमंडी पेड़ के सारे आम तोड़ डाले और साथ में टहनियों एवं पत्तियों को भी नुकसान पहुंचाया। आम का फल और टहनियाँ और पत्तियां टूटने के बाद आम दिखने में बड़ा भद्दा लग रहा था। आम के पेड़ की ऐसी स्थिति देखकर बरगद का पेड़ बोला,
अरे आम भाई, घमंड हमेशा मुसीबत में ही डालता है। अरे तुम ही देखो, तुम्हारी खूबसूरती ही तुम्हारे लिए मुसीबत बन गई है और मुझे देखो, मैं अब भी यहाँ पर वैसा ही सुरक्षित खड़ा हूँ। इसीलिए कहता हूँ कि घमंड करना अच्छी बात नहीं है।
बरगद के पेड़ के यह बात सुनकर आम को बहुत बुरा लगा और वो अपने किए हुए गलती पर पछतावा करने लगता है। तो दोस्तों, कैसी लगी हमारी कहानी हमें comment box में ज़रूर बताइएगा और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा।